अधर्णिय राष्ट्पती जी आधर्णिय उप्राष्ट्पती जी लोग सवागे दक्षा जी पुर्व प्रधान मंत्री आधर्णिय देवगोडा जी मंत्री परिशत के मेरे साथी सदन के सभी सन्मानित सदस्यगन और विविदक शेत्र से पधारे हुए सभी वरिष्ट महानुभाव राष्ट के निर्मान में कुछ ऐसे पल आते हैं जिस पल पर हम किसी नए मोड पर जाते हैं नए मुकाम की और पहुँचने का प्रयास करते हैं आज इस मध्यरात्री के समय हम सब मिलकर के देश का आगे का मार्ग सुनिश्चित करने जा रहे हैं कुछ देर बाद देश एक नई व्यवस्ता के और चल पड़ेगा सवास्व करोड देशवासी इस एतियासी घटना के साक्षी है जी एस्टी की ये प्रक्रिया ये सिरफ अर्थ व्यवस्ता के दाइरे तक सिमित है ऐसा मैं नहीं मानता पिछले कई वर्षों से अलग-अलग महानुभाओं के मारदर्शन में नेत्रुत्म में अलग-अलग टीमों के द्वारा जो प्रक्रियाँ चली है वो एक प्रकार से भारत के लोकतंत्र की भारत के संग्ये धाचे की कोपरेटिव फेडरिलिजम के हमारे कंसेप की एक बहुत बड़ी मिसाल के रूप में आज ये अवसर हमारा आया है इस पवित्र अवसर पर आप सब अपना बहुमुल्य समय निकाल करके आये हैं मैं रदय से आपका स्वागत करता हूँ आपका आभार व्यत्त करता हूँ ये जो दिशा हम सबने निर्धारित की है जो रास्ता हमने चुना है जिस विवस्ता को हमने विक्सित किया है यह किसी एक दल की सिद्धी नहीं है यह किसी एक सरकार की सिद्धी नहीं है यह हम सबकी सांजी विरासत है हम सबके सांजे प्रयासों का परिणाम है और रात्री को बारा बजे इस सेंट्रल हॉल में हम एकत्रा आये हैं यह वो जगा है जिस जगा पे इस रास्त के अनेक महपुर्षों के पद्चिन्हों से इस जगा ने अपने आपको पावन किया हुआ है ऐसी पवित्र जगा पर हम बैठे हैं और इसलिए आज सेंट्रल हॉल कि इस गट्ना के साथ हम याद करते हैं 9 दिसंबर 1946 समिधान सभा की पहली बैठक का यह सभागर साक्षी है हम उस्थान पर बैठे हैं जब समिधान सभागी प्रतम बैठक हुई पंडि जवालाल नेरू, मौलाना अब्दुकलाम आजात, सरदार वल्लभाई पतेल, बाबासाब आमबेडकर, आचार्य कृपलानी, डॉक्टर राजेंद्र बाबू, सरोजिनी नाइडू, यह सब महपुरुष पहली कतार में बैठे हुए थे उस सदन में, जहां कभी, 14 अगस्त 1947, रात को बारा बजे, देश की स्वतंत्रता की उस पवित्र महान घटना, यह स्थान, उनका साक्षए है 26 नवेंबर 1949, देश ने समिधान को स्विकार किया, यही जगा उस महान घटना का भी साक्षी के रूप में है और आज, वर्षों के बाद, एक नई अर्थ व्यवस्ता के लिए, संग्ये धाचे के एक नई ताकत के लिए, जी एश्टी के रूप में, इसी पवित्र स्थान से बढ़ करके, मैं समझता हूँ कोई और स्थान नहीं हो सकता है, इस काम के लिए। सम्मिधान का मंथन, दो साल, ग्यारा महिने और सत्रा दीन तक चला था। हिंदुस्तान के कौने कौने से विद्वत जन, उस बहस में हिस्सा लेते थे, बाद विवाद होते थे, राजी नाराजी होती थे, सम्मिल करके बहस करते थे, रास्ते खोचते थे, कभी इस पार कभी उस पार नहीं जाए पाए, तो बीच का रास्ता खोच करके चलने का प्रयास करते थे। ठीक उसी तरह ये जियेस्टी भी एक लंबी विचार प्रक्या का परणाम है, सभी राज्य समान रूप से केंद्र सरकार उसी की बराबरी में और सालों तक चर्चा की है, साउसद में इसके पूर्व के भी साउसदों ने, उसके पूर्व के साउसदों ने, लगातार इस पर बहस की है, एक प्रकार से, बेस्ट ब्रेंस अब दो कंट्री, उन्होंने लगातार इस काम को किया है, और उसी का परणाम है, कि आज ये GST को हम साकार रूप में देख सकते हैं, जब समिधान बना, तो समिधान ने पुरे देश के दागरिकों को, समान अवसर, समान अधिकार, उसके लिए सुनिष्टित व्यवस्था खड़ी करती थी, और आज GST, एक प्रकार से, सभी राज्यों के उन मोत्यों को, एक धागे में परोने का, और आर्थिक व्यवस्था के अंदर, एक सुचारू व्यवस्था लाने का, एक एहम प्रयास है, जी एस्टी, ये कॉपरेटिव फेडरलिजम की, एक मिशाल है, जो हमें हमेशा हमेशा, और अधिक साथ मिलकर चलने की ताकत देगी, जी एस्टी, ये टीम इंडिया का, क्या पनणाम हो सकता है, ये टीम इंडिया के, कर्तूत्व शक्ति का, सामर्थ का, परिचायक है, ये जी एस्टी काउंसील, केंदरो राजे ने मिलकर के, उन व्यवस्ताओं को विक्षीत किया, जिसमें, गरीबों के लिए जो पहले उकलब्द सेवाएं थी, उन सारी सेवाओं को बरकरार रखा है, दल कोई भी हो, सरकार कहीं की भी हो, गरीबों के प्रती संबेदन सिल्टा, इस जी एस्टी के साथ जुड़े हुए सब लोगों ने, समान रुप से उसकी चिंता किये, मैं जी एस्टी काउंसिल को बढ़ाई देता हूँ, अब तक इस काम का नेत्रूक जिन जिन लोगों ने किया है, और उन्ट जीने विस्तार चे कहा था मैं उसका पुन्रावरतन नहीं करता हूँ मैं उन्ट सब को भी बढ़ाई देता हूँ इस प्रक्रिया को जिन जिन लोगों ने आगे बढ़ाया उन्ट सब को मैं बढ़ाई देता हूँ आज GST काउंसिल की 18 भी मिटिंग हुई और थोड़ी दिर के बाद GST लागू होगा ये भी संजोग है कि गीता के भी 18 अध्याय थे और GST काउंसिल की भी 18 मिटिंग हुई और आज हम उस सफलता के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं एक लंबी प्रक्रिया थी परीशम थी शंका आशंकाय थी राज्यों के मन में गहरे सबाव थे लेकिन अथाग पुर्शार्थ परीशम दिमाग की जितनी भी शक्ति उप्योग में लाई जा सकते हैं लाकर के इस कारे को पार किया है चानक्य ने कहा था यद्दुरम यद्दुराद्यम यच्चे दुरे व्यवस्थितम तत सर्वम तपसा साध्यम तपो ही दुरती क्रमम चानक्य के स्वाक्य ने हमारी पूरी जेस्टी प्रक्या को बड़े अच्छे धंग से कहा है कोई वस्तु कितनी ही दूर क्यों नहो उसका मिलना कितना ही कठीन क्यों नहो वो पहुंच से कितनी ही बहार क्यों नहो कठीन तपस्या और परिश्रम से उसे भी प्राप्त किया जा सकता है और ये आज हुआ है हम कल्पना करें कि देश आजाद हुआ 500 से ज़्यादा रियासते थी अगर सरदार बलभाई पटेल ने इन रियासतों को मिला करके देश को एक न किया होता तो भारत का राजनितिक मानचित्र कैसा होता कैसा बिखराव होता आजादी होती लेकिन देश का वो मानचित्र कैसा होता जिस प्रकार से सरदार बलभाई पटेल ने रियासतों को मिला करके एक राष्ट्य एकी करण का बहुत पड़ा काम किया था आज GST के द्वारा आर्थीक एकी करन का एक महत्वप्रून काम दो रा 29 राज, साथ केंदर सासित प्रदेश केंदर के 7 टेक्स, राज्यों के 8 टेक्स और हर चीजों की अलग-अलग टेक्स का हिजाब लगाएं 500 प्रकार के टेक्स कहीं ने कहीं अपना करोल के कर रहे थे आज उन सबसे मुक्ति पाकर के अब गंगा नगर से लेकर के इटा नगर तक ले से लेकर के लक्षद्वीब तक बन नेशन, बन टेक्स ये सपना हमारा साकार होके रहेगा और जब इतने सारे टेक्स 500 अलग अलग हिजाब लगाएं 500 टेक्स आलबर्ट आइस्टेइन प्रकर वज्ञाने उन्होंने एक बार बड़ी मज़ेदार बात कही थी उन्होंने कहा था दुनिया में अगर कोई चीज समझना सबसे ज़्यादा मुश्किल है तो वो है इंकम टेक्स यह आलबर्ट आइस्टेइन ने कहा था मैं सोच रहा था अगर वो यहां होते तो पता नहीं यह सारे टेक्स देखकर क्या कहते क्या सोचते और इसलिए और हमने देखा है कि उत्पाद के अंदर के उत्पादन में तो ज़्यादातर कोई बहुत असमानता नहीं आती है लेकिन जब प्रोड़क्ट भार जाता है राज्जों के अलग-अलग टेक्स के कारण असमानता देखती है एक ही चीज दिल्ली में एक दाम होगा पचीस-तीस किलोमेटर दूर गुरुग्राम में दूसरा दगेगा और उधर नोएडा में गए तो तीसरा होगा क्यों क्योंकि हर्याना का टेक्स अलग उत्तर प्रद कि मन में सवाल उड़ता था कि मैं गुरुग्राम जाओं तो यही चीज मुझे इतने में मिलती है और दिल्ली में जाते इतने मिलती है एक प्रकार से हर किसी के लिए कंफूजन के स्थिति रहती थी और पुजी निवेश में भी विदेश के लोगों के लिए यह सवाल रहत आज उस पे से हम मुक्ति की और आगे बढ़ रहे हैं अरुन्ची ने बढ़ा विस्तार से बनन किया है कि जीस्टी के कारण ऑक्ट्रों की ववस्ता हो, entry tax हो, cell tax हो, बैट हो, नजाने कितले चीजे, सारा भणना नूनर विस्तार से किया, सब खत्म हो जाएगा हम जानते हैं कि हम एंटिर के ट्रोल पर गंटों तों के हमारे वेहिकल खड़े रहते हैं। देश का अर्बों खर्बों का नुक्षान होता है। फ्यूवल के जलने के खारण परियावरण का भी उत्राई नुक्षान होता है। इस सारी वेवस्ता हैं सिमले होने के कारण एक प्रकार से उन सारी अवेवस्तावों में से एक मुक्ति का मार्क हमें प्राप्त होगा। कभी कभार पैरिसेबल गुड़ खास करके समय पर पहुंचना बहुत आवश्यक होता था। लेकि वो जब नहीं पहुंचता था तो उसके कारण उस पहुंचाने वाले का भी नुक्षान होता था। और जो प्रोसेशिंग करता था उतका भी नुक्षान होता था इन सारी जो व्यावार जीवन की अवेवस्थाएं थी उन्हें अवेवस्थाओं से आज हम मुक्ति पा रहे हैं और हम आगे बढ़ रहे हैं जीएस्टी के तौर पर देश एक आधुनिक टैक्सेसन सिस्टीम की और आज कदम रख रहा है बढ़ रहा है एक ऐसी व्यवस्था है जो ज्यादा सरल है ज्यादा पारदर्ची है एक ऐसी व्यवस्था है जो काले धन को और ब्रश्टाचार को रोकने में एक आउसर प्रदान करती है एक ऐसी व्यवस्था है जो इमांदारी को आउसर देती है जो उंगांदारी से व्यवस्था करने के लिए एक नया उत्सा और उमंग भरने की व्यवस्था इससे मिलती है एक ऐसी व्यवस्ता है जो नए गवर्नन्स के कल्चर को भी ले करके आती है और जिसके द्वारा जी एस्टी हम ले करके आए है भायोग साथियों टेक्स टर्रिजम और इंस्पेक्टर राच यह बात कोई नहीं नहीं है सब दूर यह शब्दम सुनते आये हैं परिशानी भुगतने वालों से हमने उस चिंता को अनुभव किया है और जी एस्टी की इस विवस्ता से कारण टेक्नोलोजी के लिए सारा ट्रेल होने के कारण अ अब अपसर साही उसके लिए ग्रे एरिया बिलकुर समाप्त हो रहा है उसके कारण जो सामाने व्यपारियों को सामाने कारोबारियों को अपसरों के द्वारा जो परिशानिया होती रही है उससे मुक्ति का मार्द इस जी एस की के द्वारा कोई इमानदार व्यापारी बेवजर परेशान हो वो दीन इसके साथ खतम होने की पूरी संभावना इस जीएस्टी के अंदर है इस पूरी व्यवस्ता में छोटे व्यापारियों को 20 लाग तक का व्यापार करने वालों को पूरी तरह मुक्ति दे जी गई है और जो 75 लाग तक है उनको भी कम से कम इस चीजों से जुड़ना पड़े इसकी व्यवस्ता की है इबार ठीक है कि structure में लाने के लिए कुछ व्यवस्ता है किये लगिए वो minimum व्यवस्ता है नाम मात्र की विवस्थाएं की गई है और उसके कारण सामान्य मानवी जो है उसके लिए इस नई विवस्था से कोई बोज होने वाला नहीं है साथियों GST के व्यवस्ता ये बड़ी बड़ी आर्थिक भाषा में जो बोला जाता है वहां तक सिभीत रही है बड़े बड़े शब्द इसके साथ जोड़े जाते हैं लेकिन अगर सरल भासा में है कहो कि देश के गरीबों के हीत के लिए ये ववस्ता सबसे ज़्यादा सारसक होने वाली है आजा थी कि 70 साल के बाद भी हम गरीबों तक जो पहुचा नहीं पाए है ऐसा नहीं कि प्रैत्त नहीं हुए है सबसरकारों ने प्रैत्त की है लेकिन संसाधनों की मर्यादा रही है कि हम हमारे देश के गरीब की उन आवशक्ताओं की पूरती में कहीं न कहीं कम पड़े है अगर हम संसाधनों को सुब्यवस्ति डंच से और बोज किसी एक पर न जाएं बोज स्प्रेड हो जाएं होरीजोंटल जितना हम स्प्रेड करें उत्रा ही देश को वर्टिकल ले जाने की सुब्यदा बढ़ती है और इसलिए उस दिशा में जाने का काम अब वो कच्चा बिल पका बिले सारी खेर खतम हो जाएंगे बड़ी सरलता हो जाएगी और मुझे भी स्वास है छोटे मोटे बापारी भी ये जो गरीब को बेनिफिट मिलना वाला है वो जुरू उसको ट्रांसफर करेंगे ताकि गरीब का भला हम लोगों का आगे भढ़ाने के लिए बहुत बहुत काम आने वाला है कभी कभी आशंकाय होती है कि यह होई होगा डिकना नहीं होगा फ़ला नहीं होगा और हमारे देश में हम जानते हैं कि जब 10th और 12th के result ओनलाइन देने की शुरूआत की और एक साथ सब गए जब तो सारा हेंग अफ हो गया और दूसरे दिन खबर यहीं बन गई कि ऐसा हो गया आज भी काप से यसी चर्चा होती है यह बाद ठीक है कि हर किसी को टेकनलोजी नहीं आती है लेकिन हर परिवार में पर दसवी बारवई का अगर 20 दी है तो उसको असारी चीज आती है कोई मुश्किल कामने इतना सरल है गर बेर दसवी बारवई का विद्यारवई भी रहता है तो चीजें छोटे से ब्यापारी को भी और वो मदद कर सकता है contenido रास्ता नैकल चक्ता है जो लोग आशंकाय करते हैं मैं कहता हूं कुर्पा करके ऐसा मत कीजिए अरे आपका पुराना डॉक्टर हो आप उसी से अपनी आँखे लगातार चेक करवाते हो वो ही हर बार आपके नंबर निकालता हो आपका चश्मा बनाने वाला भी निश्चित हो आप वहां के नंबर ब करना पड़ता है यह बस इतना ही है और इसलिए थोड़ा सा हम प्रयास करेंगे इस व्यवस्ता के साथ हम आसानी से जुड़ जाएंगे और इसलिए मैं आप से आगरह करता हूं कि अप्पाओं के बाजार को बंग करे और अब जब देश चल पड़ा है तो सफल कैसे हो करके चलें और तब जा करके जीएस्टी की इस दिन्राय का वैश्विक जी एकनामिक वर्ल में एक बहुत सकारात्मक प्रभाव हुआ है भारत में जो पुंजी निवेश करना चाहते हैं उनके लिए भी एक प्रकार की विवस्ता बहुत आसानी से समझ पाते हैं और उसको च प्रियर डेस्टिनेशन गी रूप में भारत को हर प्रकार से स्विकूर्थी मिली हैं और इसके लिए मैं समझता हूं कि एक अच्छी सुविधा विश्व व्यापार से जुड़े हुए लोगों को भी भारत के साथ व्यापार करने के मिलेगी जीएस्टी एक ऐसा केटालिस हैं जो देश के व्यापार को उसमें जो असंतुलन है उस असंतुलन को खत्म करेगा जीएस्टी एक ऐसा केटालिस्ट है जिससे एक्सपोर्ट प्रमोशन को भी बहुत बन मिलेगा और जीएस्टी एक वो व्यवस्ता है जिसके कारण आज हिंदुस्तान में जो राज्य ठी प्राण गुंड़तने अपड़ता है उन राज्यों का कोई दोस्त नहीं है प्राक५ॄतिक संप्रदां से समुरु है क्या हमारा बीहार देखे हमारा पुर्वी उत्तरप्देश देखे हमारे और उडिसा देखे संसाधन प्राकूर्थिक संसाधन से लेकोन अगर उनको ये व्यवस्ता जब जिस एक कानून की व्यवस्ता मिल जाएगी मैं साब देख रहा हूँ कि हिंदुस्तान का पूर्वी हिस्था के विकास के विमें जो कुछ भी कमी रह गई हैं उसको पूरे करने का सबसे बड़ा अवसर सबसे बड़ा अवसर इसे मिलने वाला है हिंदुस्तान के सभी राज्यों को विकास के समान अवसर प्राप्त होना ये अपने आप में विकास के रहा पर आगे बढ़ने का एक बहुत बड़ा अवसर है GST एक प्रकार से जैसे हमारी रेलवे है रेलवे केंद्रो और राज्यों मिलकर के चलाते हैं फिर भी भारती रेल के रूप में हम देखते हैं राज्ये के अंदर स्थानी रूप से मदद मिलती है एक समान रूप से हम देखते हैं हमारी Central Service के अधिकारी केंद्र और राज्यों में वित्रित हैं फिर भी दोनों तरब से मिलकर के चला सकते हैं एक GST ऐसी विवस्ता है कि जिसमें पहली बार केंद्र और राज्य के लोग मिलकर के निश्चित दिशा में काम करने वाले हैं यह अपने आप में एक भारत स्वेष्ट भारत के लिए एक उत्तम से उत्तम विवस्ता आज हो रही हैं और जिसका प्रभाव आने वाले दिनों में आने वाली पीडियां हमें गर्व के साथ स्विकार करेगी दो हजार बाइस भारत के आजादी के 75 साल हो रहे हैं न्यू इंडिया का सपना लेकर के हम चल पड़े हैं सवा सो क्रोर देशवा से न्यू इंडिया बनाने के सपनों को लेकर कर चल रहे हैं और इसलिए भाईयो बैनो जी एश्टी एक एहम भूमिक आदा करेगी और हम लोगों ने जिस प्रकार से प्रयास किया है लोकमाने तिलक जी ने जो गीता रहस्च लिखा है उस गीता रहस्च के समापन में उन्होंने वेद का एक मंत्र को उसमें समाहित किया है उस वेद का मंत्र आज भी हम लोगों के लिए प्रेनडा देने वाला है और लोकमा किया हुए मुल्तह रुगवेत का इस्लोग है समानी वहा आकूरति ही समाना रुदैयनी समाल मस्तू वो मनो यथा वसु सहास्ति आप लोगों का संकल्प निष्च्च और भाव अभीप्राए एक समान रहे आप लोगों के रदय एक समान हो जिससे आप लोगों का प्रस्परकार्य सर्वत एक साथ भली प्रकार से हो सके इस भाव से लोखमाने तिलक जी ने भी हमें आज परणाम दिया है GST न्यू इंडिया की एक टैक्स व्यवस्ता है GST डीजिटल भारत की टैक्स व्यवस्ता है GST सिरफ इस अफ डूइंग बिजनेस नहीं है GST वेज़ बिजनेस की भी एक दिशा दे रहा है GST सिर्फ एक tax reform नहीं है लेकिन वो आर्थिक reform का भी एक एहम कदम है GST आर्थिक reform से भी आगे एक सामाजिक reform का भी एक नया तपका जो एक इमानदारी के उत्सव के दिशा में ले जाने वाला यह बन रहा है कानून की भाषा में GST goods and service tax के रुप में जाना जाता है लेकिन GST से जो लाब मिलने वारे हैं और इसलिए मैं यह कहूंगा कि कानून भले कहता हो कि goods and service tax लेकिन हकिकत में यह good and simple tax है और good इसलिए कि tax पर tax tax पर tax जो लगते थे उससे मुक्ती मिल रही हैं simple इसलिए है कि पूरे देश में एक ही form होगा एक ही ववस्ता होगी और उसी ववस्ता से चलने वाला है और इसलिए उससे हमें आगे बढ़ाना है मैं आज इस अवसर पर आधर ने राष्ट पती जी ने समय निकाल करके क्योंकि इस सारी यात्रा के बेवी एक साथी रहे सही यात्री रहे इसके हर पहलू को उन्होंने भली पाती देखा है जाना है प्रयास किया है उनका मारदर्शन इस महत्वपुन एतियासिक गड़ी में हम सब के लिए एक बहुत बड़ी प्रेड़ा का कारण बनेगा नया उमंग और उत्सा मिलेगा और उसको ले करके हम आगे चलेंगे मैं आदरनी राश्पतीजी से मैं उनका बहुत आभारी हूँ कि वो आज आएं हम सब का मारदर्शन करने के लिए और उनका उनकी बाते हम सब को एक नई प्रेड़ा देती रहेगी इसी एक भाव के साथ मैं फिर एक बार इस प्रेड़ा के साथ जुड़े हुए हर किसी का आभाय व्यक्त करते हुए मेरी वानी को विराम देता हूँ और सद्धे राश्पतीजी से आगरा करता हूँ कि वो हमारा मारदर्शन करें